हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। मैं हूं राकेश और आज मैं क्वेश्चन लेकर के आया हूं। ये क्वेश्चन क्लास टेंथ के स्टूडेंट के लिए है, ठीक है। ये क्वेश्चन क्लास टेंथ के स्टूडेंट के लिए मैथ बुक की सीबीएसई बोर्ड से लिया गया है, ठीक है। ये क्वेश्चन पेज नंबर 247 पर है। एक्सरसाइज 13.2 से सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम से ये क्वेश्चन लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 9 है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन हमसे क्या कहता है। कह रहा है कि a solid is in the shape of cone, है ना, standing on a hemisphere with both their radii being equal to 1 centimeter and height of the cone is equal to its radius. Find the volume of the solid in terms of pi. ध्यान रखना, यहाँ जब फार्मूले में पाई आएगा तो उसकी वैल्यू आपको रखनी नहीं है, क्योंकि आपको आंसर पाई के ही टर्म में देना है और वो आप तभी दे पाएंगे जब पाई को आप वैल्यू नहीं पुट करेंगे। कहना क्या चाहते हैं वो देखते हैं यहाँ पर। तो इनका कहना ये है कि यहाँ पर कोई ऐसा हेमिस्फेयर है, हेमिस्फेयर एक कटोरे के शेप में होता है, या आप मान लीजिए कोई बॉल लीजिए खेलने वाला और उसको आधे से काट दीजिए तो जो हिस्सा आपको प्राप्त होगा आधा, वो एक हेमिस्फेयर के फॉर्म में होगा। हिंदी में इसको अर्धगोला कहते हैं। तो ये हेमिस्फेयर है, इसके ऊपर एक कोन स्टैंड कर दिया गया है। अब कोन क्या होता है वो मैं बताता हूँ। आपने आइसक्रीम वाले से इस प्रकार की आइसक्रीम के इस प्रकार की शेप की आइसक्रीम खाई होगी, या फिर आपने जोकर का कैप देखा होगा। हम्म, ये सभी जो होते हैं एक कोन के फॉर्म में होते हैं। किस फॉर्म में होते हैं? कोन के फॉर्म में होते हैं। और ये वाला हिस्सा क्या है? हेमिस्फेयर है, कटोरे वाला फॉर्म। तो अब यहाँ से जो हमें क्वेश्चन पूछा गया है वो ये बोला है कि भाई देखो जो रेडियस है, है ना, जो रेडियस है वो एक सेंटीमीटर है। तो ध्यान रखना ये दोनों की ही रेडियस है, यही रेडियस कोन की भी है और यही रेडियस आपकी किसकी है, ये रेडियस आपकी हेमिस्फेयर की भी है। अब इस क्वेश्चन में हमसे ये बोला है कि जो हाइट होगी इस कोन की वो होगी वन सेंटीमीटर, क्योंकि इसकी रेडियस भी वन ही सेंटीमीटर है, और चूंकि रेडियस हेमिस्फेयर का वन है तो उसकी भी जो हाइट होगी वो वन सेंटीमीटर होगी। मतलब ये भी रेडियस के इक्वल होगा वन सेंटीमीटर और ये भी रेडियस के इक्वल होगा वन सेंटीमीटर, ठीक है।
तो अब यहाँ पर हमें बताना क्या है कि वॉल्यूम बताना है, ठीक है। क्या बताना है? वॉल्यूम बताना है। किसका वॉल्यूम बताना है? इस पूरे solid का बनाना है। तो इस पूरे solid में दो फिगर हैं, एक कोन है और एक हेमिस्फीयर है। मतलब हमें कोन का वॉल्यूम और हेमिस्फीयर का वॉल्यूम ऐड कर देना है। अब इसके दो तरीके हैं, हम यहाँ पर दोनों को अलग-अलग फाइंड करके बाद में ऐड कर सकते हैं, और दूसरा तरीका यह है कि हम एक ही सा एक ही में जो है फाइंड करें। तो मेरे हिसाब से सबसे जो अच्छा होता है वो ये होता है कि आप एक ही में फाइंड करें, क्योंकि जब आप बार-बार फाइंड करते हो तो बार-बार आपको कैलकुलेशन टफ वाली करनी पड़ती है, और जब एक ही बार करेंगे तो कुछ चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो चलिए सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन, यहाँ पे जो रेडियस है, है ना, r is equal to one centimetre. Height भी आपकी किस कैसी है, वन सेंटीमीटर, क्योंकि बोला है कि रेडियस के ही इक्वल है। अब वॉल्यूम फाइंड करना है, कितना, solid का वॉल्यूम। सो यहाँ पे लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ solid. अब solid का वॉल्यूम कैसे होगा, volume of cone plus volume of hemisphere, ठीक है, volume of volume of cone plus volume of hemisphere. अब कोन के जो वॉल्यूम का फार्मूला होता है वो होता है one upon three pi r square h. Hemisphere के जो वॉल्यूम का फार्मूला होता है वो होता है two by three pi r cube. अब आप अगर यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो one by three pi r square common हो जाएगा, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बचेगा एच, क्या बचेगा, एच, और यहाँ से टू बचेगा इंटू आर बचेगा। अगर हम वैल्यू पुट करें, ठीक है, अगर हम वैल्यू पुट करें तो यहाँ पर one upon three pi one r का वैल्यू जो दिया है वो वन सेंटीमीटर दिया है, तो वन का स्क्वायर, एच की भी value one, two into R की भी वैल्यू वन। अभी सारा कुछ आपका वन वन है इस केस में। तो देखिए अगर आप वन का स्क्वायर करोगे तो अल्टीमेटली आपको वन ही मिलेगा, means one into pi into one upon three. इधर क्या हो जाएगा, देखिए ब्रैकेट में हो जाएगा one plus two, two one जा टू होगा। फर्दर से पाई अपान थ्री इधर होगा, और इधर देखिए वन में टू ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री, इस थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, और फाइनली जो आपको आंसर मिलेगा वो सिर्फ और सिर्फ पाई मिलेगा। यूनिट की बात करें तो यूनिट यहाँ पे सेंटीमीटर दिया है, वॉल्यूम के केस में हमेशा क्यूबिक सेंटीमीटर होता है, तो यहाँ पर होगा सेंटीमीटर क्यूब। ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि इस video में मैं आप लोगों को समझा पाया होऊंगा। अगर ये video आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, video को लाइक कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर लीजिए। इसी प्रकार के video लेके मिलते रहेंगे। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।